नमस्कार स्टूडेंट्स, भारत एशिया महाद्वीप में एक बड़े क्षेत्रफल वाला देश है। भारत विभिन्न स्थलाकृतियों वाला एक विशाल प्रदेश है। यूं कहें कि हमारे देश में कहीं पर्वत है, कहीं मैदान है, तो कहीं मरुस्थल है, कहीं पठार है, तो कहीं द्वीप समूह है। ये सभी स्थलाकृतियाँ अपने देश में पाई जाती हैं। तो इन्हीं स्थलाकृतियों की विशेषताओं के लिए या भारत का भौतिक और भौगोलिक स्वरूप है उस पर ये अपने वीडियो होने वाला है। अति महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी है ये। इससे पहले दो वीडियो हैं वो डाले जा चुके हैं। आज हम भारत के पड़ोसी देशों से भारत की जो सीमा लगती है उनके बारे में और जो द्वीप समूह है उनके बारे में बात करेंगे। तो बढ़ते हैं अपने महत्वपूर्ण प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा भारत पाक सीमा के संदर्भ में असत्य है वो छांटना है। असत्य को छांटना है। तो भारत एक अध्यारोपित सीमा है, यानी जो भारत पाक की सीमा है ये एक अध्यारोपित सीमा है। ये एक कृत्रिम सीमा है, इसका नाम रेड क्लिफ रेखा है। बिल्कुल सही, तीनों ऑप्शन सही हैं। असत्य को छांटना है तो अब एक ही ऑप्शन बचा है अपने पास। ये मरुस्थलीय प्रदेश द्वारा एक प्राकृतिक सीमा है, ये सही नहीं है क्योंकि ये सीमा बनाई गई है अपने आप। मरु प्राकृतिक सीमा यानी मरुस्थलीय प्रदेश ने ही सीमा बना दी हो, प्राकृतिक रूप से ऐसा नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सी श्रीलंका को भारत से अलग करती है? तो इसके लिए 10 डिग्री जलडमरू, 10 डिग्री जलसंधि है, या कच्छ की खाड़ी है, खंभात की खाड़ी है, या मन्नार की खाड़ी है। इनमें से अपने को ऑप्शन सिलेक्ट करना है। तो मन्नार की जो खाड़ी है वो भारत को श्रीलंका से अलग करती है। द ऑप्शन अपना सही हो जाएगा, मन्नार की खाड़ी। बढ़ते हैं नेक्स्ट और महत्वपूर्ण प्रश्न की ओर। स्टूडेंट, अगर आप किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, सेंट्रल लेवल के या अपने स्टेट लेवल के, उनमें आप, आपके ये प्रश्न आने वाले हैं। आपको विस्तार से इस टॉपिक को समझना है। विद मानचित्र के मैप के माध्यम से इस चैप्टर को समझाया गया है। वो अपने दूसरे वीडियो ए के MULTI MANTRA पे, तो वहाँ विजिट करके आप उनको विस्तार से पढ़ना चाहें तो वहाँ पढ़ सकते हैं। ये अति महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपकी परीक्षा के लिए उपयोगी हैं उसको ध्यान में रखते हुए बनाए गए हैं। प्रश्न अपना थर्ड है कि निम्नलिखित में से कौन से भारतीय राज्य की सीमा ना तो तट रेखा से और ना ही अंतर्राष्ट्रीय सीमा से लगती है, वो बतानी है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा का मतलब होता है किसी दूसरे देश की सीमा से लगे, तट रेखा का मतलब होता है किसी समुद्र से लगे।
इसमें दिया हुआ पंजाब, तेलंगाना, असम, हिमाचल। तो इसमें तेलंगाना के अलावा सभी की सीमा कहीं अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगती है तो कहीं तट रेखा लगती है। बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से कौन सी जल संधि भारत और श्रीलंका को पृथक करती है? तो ये पाक जल संधि है। टेन डिग्री चैनल निम्नलिखित में से किस द्वीप के मध्य स्थित है? तो टेन डिग्री चैनल है वो लिटिल अंडमान और कार निकोबार द्वीप समूह के मध्य है। तो ये जो अपना क्वेश्चन है ये टेन डिग्री यानी दस डिग्री चैनल के बारे में पूछ रहा है, किन द्वीपों के मध्य स्थित है? तो ये अंडमान और निकोबार, लिटिल अंडमान और कार निकोबार द्वीप समूह के मध्य स्थित है। तो ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, ये बंगाल की खाड़ी में उत्तर से दक्षिण की तरफ फैले द्वीपों की एक श्रृंखला है। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के नाम से इन द्वीपों को जानते हैं। तो इसके उत्तरी भाग को अंडमान और दक्षिणी भाग को निकोबार कहते हैं। तो उनके मध्य ये दस डिग्री चैनल है। बढ़ते हैं नेक्स्ट और महत्वपूर्ण प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में कौन सा द्वीप युग्म दस डिग्री चैनल द्वारा एक दूसरे को विभाजित करता है? इस तरीके का ये प्रश्न पूछा हुआ है एग्जाम में। तो ये अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को एक दूसरे से विभाजित करता है। निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य म्यांमार के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा नहीं करता? तो म्यांमार भारत का पड़ोसी देश है। उत्तर पूर्व के स्टेटों से लगता है, जिनको सेवन सिस्टर्स भी कहते हैं अंग्रेजी में, संस्कृत में इनको कहते हैं सप्तभंगिनी और हिंदी में इनको कहते हैं सात बहनें। ये सात राज्य हैं अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मणिपुर और नागालैंड। इसमें सिक्किम शामिल नहीं है। तो अब हमें ये सिलेक्ट करना है कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा म्यांमार के साथ साझा नहीं करने वाला राज्य है। तो अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम और मणिपुर तीनों की सीमा लगती है, त्रिपुरा की नहीं है। तो इसके लिए सही ऑप्शन अपना सही हो जाएगा। भारतीय मुख्य भूमि में सबसे लंबी तटरेखा निम्न में से किस राज्य की है? तो ये राज्य जो कि सबसे लंबी तटरेखा यानी समुद्र के साथ जो अपनी सीमा बनाता हो, पश्चिमी बंगाल, केरल, तमिलनाडु और गुजरात में से आपको सिलेक्ट करना है। तो सबसे बड़ी जो सीमा है वो गुजरात की लगती है, जो अरब सागर के साथ साझा करता है। क्षेत्रफल की दृष्टि से निम्न में से देश का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य है वो राजस्थान है, जिसका क्षेत्रफल तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर है।
और सबसे छोटे राज्य की बात करें तो गोवा है। भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश बताना है। भारत में 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, जिनमें से सबसे बड़ा, सब क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य राजस्थान हो गया, सबसे छोटा राज्य गोवा हो गया। अब केंद्र शासित प्रदेश की बात कर रहे हैं कि भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है, तो ये लक्षद्वीप है। लक्षद्वीप अरब सागर में स्थित द्वीपों का एक समूह है और ये 32 वर्ग किलोमीटर एक छोटे से क्षेत्र में फैला हुआ है। इसको पहले लक्काद्वीप, मिनिकाय और एमिन द्वीप के नाम से जानते थे, लेकिन 1973 में इसको लक्षद्वीप नाम रख दिया इसका। तो ये अति महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज है, इसका विस्तार आपको देखना है तो अपने दूसरे चैनल पे विजिट करें, वहाँ आपको विस्तार से विद मैप के माध्यम से आपको समझाया गया है, आप वहाँ देख सकते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट और महत्वपूर्ण प्रश्न की ओर। तो पूर्ण प्रश्न अपना है, भारत के किस राज्य का भौगोलिक क्षेत्रफल है वो सर्वाधिक है? तो ये सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला राज्य राजस्थान है। पम्बन द्वीप स्थित है, तो ये भारत और श्रीलंका के मध्य स्थित है पम्बन द्वीप। नौ डिग्री चैनल अवस्थित है, तो नौ डिग्री चैनल जो है वो कवारती और मिनिकाय के बीच स्थित है। भारतीय समुद्री तट रेखा की कुल लंबाई बतानी है, तो कुल लंबाई है सात हजार पाँच सौ सोलह पॉइंट छः किलोमीटर। निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमाएं चार राज्यों की सीमाओं से जुड़ी हुई है? तो असम, उत्तर प्रदेश, नागालैंड, इनमें से कोई भी राज्य की सीमा है वो चार राज्यों की सीमाओं से नहीं लगी हुई। निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से कौन सा राज्य अधिकतम अन्य राज्यों की सीमा साझा करता है? तो सबसे अधिक जो अधिकतम राज्यों की सीमा साझा करता है वह उत्तर प्रदेश। अरब सागर में स्थित भारतीय द्वीपों को किस नाम से जाना जाता है? तो अरब सागर में स्थित द्वीपों का समूह है उसको लक्षद्वीप के नाम से जानते हैं। तो स्टूडेंट्स, प्यारे बच्चों, ये अति महत्वपूर्ण प्रश्नों की अपनी सीरीज थी। मिलते हैं नेक्स्ट और महत्वपूर्ण वीडियो के साथ, महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। तब तक चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।